जय भैरव बाबा की। मेरे प्रिय दर्शकों, एक बार पुनः उपस्थित हूं मैं आपके सामने आप सभी मित्रों के बीच घर के वास्तु दोष के निवारण का एक आसान तरीका के साथ। प्राय आपने देखा होगा कि लोग घर बनाते समय काफ़ी कुछ जांच पड़ताल के बाद ही एक मकान का निर्माण करते हैं, लेकिन कभी-कभी उसमें भी कुछ चीज़ें बनते-बनते बदल जाती है, क्योंकि नक्शे का भी ध्यान रखना पड़ता है और कई बार मकान का पूरा निर्माण करना संभव नहीं हो पाता और आधे अधूरे निर्माण के बाद भी लोग रहना शुरू कर देते हैं, यह सोच कर कि बाकी का काम बाद में पूरा होता रहेगा। इस स्थिति में अधूरा निर्माण में वास्तु दोष आ जाता है, जो परिवार की सुख शांति में बाधक बन जाता है और हम परेशानियों का सामना जो है हमें करना पड़ता है। लेकिन समझ नहीं पाते हम कि इन मुश्किलों का कारण क्या है। ऐसे में परिवार में कलह अशांति का माहौल बना रहता है, नौकरी में भी परेशानियां आती रहती है और हम समझ नहीं पाते कि हम दिन रात मेहनत करने के बावजूद भी सफलता से, खुशहाली से दूर जो है क्यों रहते हैं। लेकिन इन परेशानियों का कारण और निवारण क्या है यह हम नहीं जान पाते। लेकिन कभी-कभी बड़ी-बड़ी से बड़ी समस्या छोटे से छोटे नुस्खे से भी, उपाय से भी हल हो जाती है, जिसे हम सोच भी नहीं सकते। और आज जो साधारण उपाय मैं आपको बता रहा हूँ, उससे लाखों लोगों की ज़िंदगी को खुशहाल होते हुए देखा गया है। आप सोचते हैं कि आपने तो बिल्कुल वास्तु विधि के हिसाब से ही अपने घर का निर्माण कराया है, फिर भी ऐसा क्या है? तो मैं आपको बता दूं कि एक गलत तरीके से लगी ईंट भी आपके मकान में वास्तु दोष पैदा कर सकती है। ऐसे में क्या करें, तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि आपको कतई परेशान होने की जरूरत नहीं है, तांत्रिक या किसी ज्योतिष के पास भी जाने की जरूरत नहीं है, चक्कर काटने की जरूरत नहीं है। सिर्फ जो उपाय बताऊं इसे आप कर लीजिए। बस दृढ़ विश्वास के साथ आप बाजार से कपूर ले लें, लेकिन ध्यान रखें कि कपूर जो है मेडिकेट वाला नहीं हो, वह कपूर ओरिजिनल कपूर होना चाहिए और उसे मकान के चारों कोनों में संध्या काल यानी गोधली वेला में जलाए। ऐसा करके आप अपने घर के वास्तु दोष और घर में पैदा हो रही नेगेटिविटी एनर्जी को हमेशा के लिए ख़त्म कर सकते हैं और अपने जीवन को खुशहाल बना सकते हैं। तो समस्याओं के ऐसे ही आसान हल करने के उपाय जानने के लिए देखते रहे इस चैनल को। हर दिन एक बहुत ही उपयोगी जानकारी के साथ मैं फिर मिलूंगा अगली वीडियो में। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए ताकि आपके जानने वाले का भी भला हो सके। अच्छे विचार व्यक्ति को महान बनाता है। तो प्रिय दर्शकों, हर हर महादेव।